हेलो एब्रिवन ये है विडियो वर्ल यूट्यूब चैनल और आप देख रहे हैं इटैब्स टुटोरियल सेरीज आज की विडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आप सबको हैपी न्यू येर और टुटोरियल से अलग हटके एक बात कहना चाहूंगा कि आज से एक साल पहले फर्स जनवरी को आप मैं सभी हम किस लेवल पर थे हमारी क्या कंडिशन्स थी और आज एक साल हो गया है और आज किस लेवल पर है अगर उससे बैटर है तो गुड उतने ही है तो बैड और अगर उससे भी नीचे गया है हमारे लेवल तो वेरी वेरी बैड तो आप ल कुछ भी काल लीजिए की मेरे को ये करना है,nelle like fitness health को लेकर करना के या किसी भी चीज को लेकर करना है इस साल मुझे अपनी चीज यहादद धबीट बनानी है और इस चीज यह मिर को इस मतलर इस चीज को पना है इस चीज मास्ट्री करनी है जैसे कि मैंने सोचा है इस साल मैं अपनी हेल्थ और फिटनेस पर दिहान जादा रखूंगा क्योंकि दो दिन से मेरी हेल्थ ठीक नहीं थी, इसके विडियो भी नहीं बना पाया तो एक और सजेस्न मैं आपको देना चाहूंगा कि दस चीजे नहां लेकर चलें, अपनी हेल्थ फिटनेस मैं जिम भी जाओंगा मैं एक्जाम भी करेक करूँगा, अपनी लैंग्वेज भी ठीक करूँगा, मैं ये भी करूँगा, मैं वो भी करूँगा और कुछ नहीं हो पाता है, कोई एक चीज, छोटी से चीज और चोटे स्टेप्स में स्टार्ट कीजिए, सही कैरो, आपके एक साल का पता भी नहीं चलता का बत है, और आपके लाइफ चेंज हो जाएगी, सोची एक साल पहले अगर आपने जिम जाना स्टार्ट कर आदो तो आज क्या होता? एक साल पहले आपने कुछ भी सीखना स्टार्ट किया तो आज क्या होता है ना तो यह मेरी एडवाईज थी कि जो भी है आज से स्टार्ट कीजिए कोई एक गोल लीजिए बस एक गोल ज्यादा गोल नहीं और स्टार्ट कर दीजिए आज से तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक और चीज एक और चीज मैं बताना चाहूंगा आप लोग को कि जो हेल्थ वाला जो है ना आपका हेल्थ फिट्नेस का हेल्थी खाना एक्रसाइस का नहीं यह बहुत ही ज़्याद है वह ने apply के अपने उपड़ इससे बहुत सारे benefit हैं यहीं कि आपकी health अच्छी होगी आपके पैसे बसते हैं आपको बिमारी नहीं होती है, डोक्टर के नहीं जाते हो, आपको दिमाग के तेज चलना जाता है, क्योंकि आप healthy रहते हो, खुश रहते हो, दिमाग तेज चलता है, नए idea आते हैं, यह होता है, सच में, जाते हैं, सच में होता है, exercise, योगा करने से, सच में हमारा mind power भढ़ती है, वो नए-ने idea आते हैं, जो चीज़े में tough love होते हैं, वो तो easy same कर लेते हैं, तो first जो goal है, वो अपना health का रखिए, तो चलिए start करते हैं, तो आज का topic है time history analysis, तो time history analysis सबसे पहले होता क्या है? time history analysis, तो मैं आपको बता दूँ, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है time history analysis, यानि जो history का data है, वो हमें अपने building पर apply करना है, यानि कि जो हमारा building है, model है, उसके जो base है, उस पर हमें वो history में ground motion यानि अर्थक्वेक जो आ चुकी है, उनका data building के base पर लगाना है, फिर building का maximum response देखना है, ठीक है? यानि कि जो हमारा history में earthquake है, उसको जो data है, वो हमने लिया digital form में और उसको हमने एक software के through से model बना के उसके apply कर दिया, फिर उस building का response देखा, अब ये बात आती है कि data कि type का है और ही कहां से मिलेगा, तो देखिए जो भी earthquake होते है, उनको data होता है, measure करने वाले instrument होते है, data, time versus acceleration की form में record करते है, time versus acceleration, एक seismogram होता है, instrument, जब वो लगा होता है, जमीन के अंदर, जब earthquake vibration आती है, तो time versus acceleration के data record कर लेता है, ठीक है? तो अब ये आसान इस Google में जाता है, मैं बताऊंगा कैसे करना है, क्या करना है, तो चलिए start करते है, तो ये एक model मेरा last video में साइर ये model ना है था, इसको unlock कर लेते हैं, तो जी सबसे पहला step है, वो है define करना time history function, तो define में जाएंगे, function और time history, ठीक है? ये दोन time history function पहले से same को delete कर देते हैं, और यहाँ पर करना होगा, file, file क्यों करना होगा, मैंना भी बताया कि मैं data लेना है, बाहर से, ठीक है? file पर क्लिक किया, add new function पर क्लिक किया, और यहाँ पर यहाँ पर browse है, यहाँ से हमें उस file को open करना, पहले वो file हमें कहाँ से मिलेगी, देखिए, देखिए, बहुत सारे बड़े-बड़े earthquake आये हैं, लेकिन जो एक earthquake का बहुत famous हो है, मैक्सिको में, USA में मैक्सिको बोडर पाया था, El Centro earthquake, तो उस earthquake में कहता है, instrument जो था हमारे, fold ज जादा तर अब analysis करते हैं, उस data को लेक करते हैं, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, El Centro data, ठीक है, USA मेक्सिको सहर के बोडर पर जो अरत को एक आया था, उसकी vibration का data, क्योंकि वो बहुत ही नजदीक था हमारे fold के, जहां पर fold आया था, तो देखिए, फस्ट लिंक जो खुला ह इस पर मैंने क्लिक किया, और यह आचुका है हैं आपर, देखिए, El Centro, North, South, East, West तरह से data नाम से, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इस पर क्लिक करती है data आगया, देखिए, time versus acceleration, ठीक है, या तो आप इसको copy कर दीजिए, इस सारे data को, निचे क्या मैंने, shift के साथ मैं नीच दबाऊंगा, यह पूरा select हो जाएगा, copy किया, अब क्या करते हैं, एक folder बनाते है, यह आई tap का folder बना हुआ है, इस folder में मैंने एक notepad बनाया, ठीक है, notepad के अंदर मैंने data पेस्ट कर दिया, और इसको मैंने save कर दिया, और इसका नाम डाल देता हूँ, मैं, elcentro.dat, आपको लिखना फाइल करना, dot dot यही इस्टी टाइब लेता है, तो एक बाई से open कर देता हूँ, आप समझे लिए न, इस time का, यह time हो गया, और यह acceleration हो गया, है न, इसमें कहीं लिखा नहीं है, लेकिन time हमें सा positive होता है, acceleration negative भी हो सकता है, positively, मैं समझ गया कि यह acceleration है औ ठीक है, तो US से अमेरिका के मेक्सिको सहर के जो border है, पता नहीं, वो मेक्सिको ठीक है, तो वहाँ पर जो अर्थ को एक आयता है, जहाँ पर जो fault हुआ था, उसके विखुल पास में ही कोई instrument था, जिसने बहुत अच्छा data record किया, इसलिए हम ज्यादा तर इसका data use करते है, ऐ ठीक है, तो यह रहा, या फिर आप Google पर इसी को download भी कर सकते है, ऐसे not pen ना मना के, अगर आपके पास internet download manager है, तो देखिए इस पर right click किया हमने, download by idm, यह download हो गया, इसे इस folder में डाल लेते है, ठीक है, यह वाला data जो download है, यह हमने text copy करके बनाया है, आप ETM में जाते हैं, दे time history, time ABC, ठीक है, यहाँ browse से इसको browse कर लेते हैं, desktop, ETAP, कोई भी ले ले लेते हैं, यह वाला ले ले लेते हैं, नोटपैड वाला, ठीक है देखिए, ग्राफ आ चुक है, यहाँ पर आप किस interval पर लेना चाहते है, 0.02 second, कितने second ले सकते हैं, यह ग्राफ की चीज़े हैं, इनक कोई ज़्यादा है, इसमें समझने की जरूओती नहीं है, तो यहाँ पर मैं और कि कर दोता हूं, थोड़ा सा slow processing में जाते हैं, जब time history और analysis करते हैं, अच्छा हम जब time history यह data तो हमने इस लपनी building पर apply कर दिया है, इस से हमें response में क्या हम लेगा, response से मिलता है, हमें हर floor का displacement, velocity, कितना है with respect to time, ठीक है, यहाँ आ चुका है, okay कर दिया है मैंने, इस के बाद function के बाद, हम मास define करना होता हूं, जो हमने पहले वाला मास define करते हैं, इस static में, lambda mass, अगर कोई previous वीडियो में इस से पहले वाली वीडियो नहीं देखी है, तो मतलब बता रहेता हूं, lambda mass मतलब उता है, एक mathematical model वाना, half floor को mass में convert करना, ठीक है, लास्ट वाली इस से पहले जप्लोड की थी, वीडियो को देख लीजिए और detail में समझना जाएगा आपको, उसके बाद हमें एक load case मनाना होता है, ठीक है, add new, आप time history में भी x, y direction हम के वाल x में ले ले लेते हैं, time x, ठीक है, तीजी building से मैठते हैं, same result आएगे, और यहाँ पर time history, ठीक है, linear model ले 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 लेते हैं, ठीक है, time history में आप linear, non-linear दोनों analysis कर सकते हो, और यहाँ पर आपको add करना है, तो load pattern के acceleration apply कर रहे हैं, x direction में और कौन से function लेके, ठीक है, l center को data लेके, scale 1, ठीक है, यह scale factor का एक formula बे होता है, आपके पास, क्या होता है, वो i, g by r, i होता है, importance factor, माल लेज़े, importance factor 1 है, और g माल लेज़े, around experiment 9.8 को 10 माल लेज़े, और r आपका 5 है, है न, तो इससे आपका scale लिकल जाए लो, okay कर देते हैं, यह okay हो, बस अब आपको ए analysis कर देना है, maybe हो सकता है, कुछ error आजाए, क्योंकि इससे बहुत सारी, इसी model पर बहुत साची try कर चुका हूँ, अब maybe नहीं आए, तो इस data apply case से maximum, क्या response और structure कर वो हमें check करना है, analysis हो चुका है, चलिए जाते हैं, डिस्प्ले, डिस्प्ले में सबसे पहले हम जाते है, store a response plot, देखिए maximum displacement कितना हा रहा है, इसमें, और lateral force जो पहले वाला था eqx, तो यहाँ पर यह भी data, आप static और dynamic data देख सकते हैं, अब time history का मिया से देखते है, response spectrum curve, देखिए, यह आपका है time period, और यह आपका है acceleration, देख सकते है, acceleration की unity होती है, mm per second square, और किस direction में, x direction में, और कौन से story का दिखा रहा है, response, third story का, story change करते हैं, तो यह response है, story 1 पर यह response हो, और base पर यह response है, इसा format में रहे लेते हैं, देखिए, इस time period पर जब damping 0 होगी, तो acceleration इतना, damping के साथ साथ आपको बताए, damping बढ़ती जाएगी, और उसका response आपको बताता जाएगा, damping आपको पता है, damping ratio क्या होता है, damping material की वह property होती है, जो oxalate होने से रोकती है, ठीक है, देखिए, यह जो PSA आपका pseudo spectra acceleration के बारे में, base का यहाँ पर देखिए, third floor का, यह time versus acceleration, मैंने का रहा है, response में चीए, acceleration, velocity, displacement, ठीक है, तो maximum यहाँ पर आ रहा है आपका, अब देखिए, मैं PSA की जगाँ चेंज करता हूँ, PSV, यह क्या आपका, pseudo spectra velocity, ठीक है, third story का, और अब मैं चेक करता हूँ, SD, spectra displacement, ठीक है, तो maximum देख लेते हैं, कितना आ रहा हैं उसे, इसे, आप Excel format में भी लिया कर देख सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करोगा, तो एक Microsoft Excel में चलाएगा, वहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं, देखिए, एक लिया, ठीक है, Microsoft Excel, इसमें डाटा आच्छों का, यहाँ पर देख सकते हैं, Maximum Acceleration, Maximum Displacement, तो Maximum Displacement आपका, यह Time Period है, यह, 5 साइकिन में, Maximum Displacement में रहाँ, देंपिंग किस पर, 0.07 डेंपिंग पर, यह Maximum है, यह, Sorry, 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 यह Maximum नहीं है, Maximum यह है, ठीक है, जीरो डेंपिंग, समसें, डेंपिंग जीरो का मतलब, एक ओक्सिलेट होने से, कुछ भी रोक नहीं रहा है, उससे तो Displacement जाता होगा, हैं तो जैसे-जैसे, डेंपिंग बर रहे है, Displacement कम होता जा रहा है, ठीक है, और रिजर्ट देखते हैं, स्केम, टाइम वर्सिस और बेशियर, यह है आपका टाइम वर्सिस बेशियर, यह देखिया, अब नॉर्मल कंडिशन आ गई है, अधि, ग्लोज हो जाए गई, तो इसमें था कि किस-kis सैकंड पे, कितना बेस यर बिलिंग पे, ड है, उस ग्राफ में, दो सैकंड पे कितना बेस यर था, चार शैकंड में कितना बेस यर था, फिर उसको max format मिलेगा तो फिर पतत लगा किस time period में maximum displacement था तो यह था आपका time history एअज इस मैं सकी एक और video बनाऊंगा और detail में जाऊंगा एक बहुत बढ़ा topic है अपने आप में और कुछ problems की solve problem मिलेंगी तो better होगा कि अभी तो हमने graph दिखा दिए हैं आपको पता नहीं हो सही है या नहीं है data तो क्यों नहीं एक problem है को research paper इसके उपर publish हुआ होगा उसके data को लेके हम result match करेंगे तो better होगा उसके लिए थोगा time चाहिए मैं जुरूर करूँगा और यह जो आपका syllabus है e-tab का इसके बाद हम क्या करेंगे e-tab में जितने भी e-tab के उपर research projects है research papers है उनको download करके उनमें जोने research की है उसको हम अपने आप e-tab पर करके result compare करेंगे ठीक है उससे हमें ज्यादा समझवाएगा मैं पहले ही माना यह है कि अगर हम solve problem को e-tab से करेंगे result match कराएंगे तब ही हमें पर चलेगा कि हम आज software का हम सही काम कर रहे है वहना software में तो कुछ भी ढाल दो result देहीं देगा हो और हो सही है या नहीं हो तभी पर चलेगा तो कुछ टॉपिक बचेंगे खतम होने के बाद हम सीधा research paper उनको use करके start करेंगे तो आज की वीडियो में इतना ही thank you please subscribe कीजिए अकर आपको वीडियो पसंद आती है तो please कुछी second लगते है facebook पर share करने के लिए please share कीजिए like कीजिए thank you